अरे गबराती क्यों हो देशमोग अब तक तो जलकर राक बन चुका होगा अरे तुम लोगों को अपने दोस्तों पर भरुजा ही नहीं है बस बस अब ये भाशन बन करो हमारे कान के परदे पट रहे हैं बस बन कर कौन बोल रहा है चला मत और मेरी बात अच्छी तरह से अपने भेजे में उतार ले तुने मेरी राख मंगवाई ती टिका लगाने के लिए मैंने तरे भड़वो की राख भेजिये पूरे बदन को लगा ले ठंडा कर अपना भेजा ठंडा कर जतुर सिंग के आदमियों के चि की बात नहीं है ठंडा कर यकीन नहीं आता तो उस राख को मसल कर देख तेरे पालतु कुट्टे की निशानिया उसमें मौजूद है अबे हराम के तुने चलती हुई आख में हाथ डाला है हम तुमें ऐसे जलाएंगे कि तेरे चाने वालों को गंगा में बहाने के लिए तेरी राख भी नसीब नहीं होगी अरे मुझे जलाने की बात छोड़ मैं तो तुझा ऐसी मौत मारूंगा ना तो तुझे जमीन नसीब होगी ना आस्मा चतुर सिंग उपर वाले के हाथ से तु बचे ना बचे लेकिन मेरे हाथ से तेरे को कोई ने बचा सकता अगर एक बाप की आउलाद है तो एक बार मेरे सामने आकर दिखा तु भौकता बहुत है अराम के और भौकने वाले कुट्ते हमें पसंद नहीं अगर अपने बाप की आउलाद है तो आजाना मालक्षमी चौक पे हम हर साल नवरात्री को मा की पूजा करने वहाँ जाते हैं अरे जितनी मन्नते मांगने आए आखरी बार मांग ले ये तेरी जिन्दगी के आखरी पूजा होगा